Hello friends, welcome to my channel Vinesh kitchen. आज हम बना रहे हैं स्वादिष्ट सेवई की खीर, जिसे हम बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से, परफेक्ट मेजरमेंट और टिप्स के साथ। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखिएगा। तो चलिए खीर बनाना शुरू करते हैं। यहाँ खीर बनाने के लिए मैंने एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। फुल क्रीम दूध से खीर बहुत ही ज़्यादा मलाईदार और गाढ़ी बनती है। सौ ग्राम मोटी वाली Seviyan हैं जो मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाती हैं। आप चाहें तो बारीक वाली सेवई के साथ भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। साथ ही आधा कप चीनी, तीन से चार चम्मच देसी घी और कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, जिसमें बादाम, काजू, मखाने, चारोड़ी, किशमिश और चार से पाँच इलायची ली हैं। ड्राई फ्रूट्स आप यहाँ अपनी पसंद के अनुसार कोई भी ले सकते हैं या आप बिना ड्राई फ्रूट्स के भी इस खीर को बना सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप इस मेजरमेंट के साथ खीर बनाएंगे तो आपकी खीर कभी भी ख़राब नहीं होगी और वो बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार होगी। खीर बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में दूध गर्म करने के लिए रखेंगे। अब दूध को साइड वाले चूल्हे पे गर्म होने के लिए रख देंगे और जब तक दूध में उबाल आएगा तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेंगे। अब एक दूसरा पैन ले लेंगे और उसमें दो चम्मच देसी घी डालकर गर्म करेंगे। अब उसमें बादाम, काजू और मखाने डालकर रोस्ट करेंगे जब तक कि वह अच्छी तरह से सिक न जाएं और उनका कच्चापन न निकल जाए। यहाँ ड्राई फ्रूट्स को सिकते हुए लगभग एक मिनट हो गया है और हमारे ड्राई फ्रूट्स अच्छी तरह सिक गए हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, चिरौंजी और किशमिश को हम बिना सिके हुए ही खीर में डालेंगे। अब इसी पैन में और दो चम्मच देसी घी डालेंगे और इसमें Seviyan डालकर अच्छी तरह भून लेंगे। हमें Seviyan को मीडियम स्लो गैस पर जब तक भूनना है जब तक कि वो अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन हो जाएं और पूरी तरह से सिक न जाएं। फ्रेंड्स, यहाँ हम Seviyan को जितनी अच्छी तरह से भून लेंगे उतना ही हमारी खीर का कलर अच्छा आएगा। देखिए फ्रेंड्स, जब तक हमारी Seviyan भून रही हैं तब तक हमारे दूध में भी उबाल आ गया है। अब हम गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और इसे उबलने देंगे। यहाँ सेवई को भूनते हुए लगभग चार से पाँच मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं हमारी Seviyan कितनी अच्छी गोल्डन ब्राउन हो गई हैं। हमें इससे ज़्यादा इन्हें नहीं भूनना है, नहीं तो सेवई में कड़वाहट आ जाती है जो खीर खाते समय बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और Seviyan को उबलते हुए दूध में थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ हमें एक साथ Seviyan को दूध में नहीं डालना है क्योंकि दूध गर्म होने की वजह से Seviyan डालते ही दूध ऊपर की ओर आता है और दूध के बाहर निकलने का डर रहता है।
अब सेवइयों को चलाते हुए दूध में मिक्स कर देंगे और इसे दूध के साथ अच्छी तरह पकने देंगे और बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे, जिससे कि सेवई तले में चिपक न जाएं। फ्रेंड्स, कुछ लोग सेवइयाँ भूनकर उसी पैन में ठंडा दूध डालकर खीर बनने के लिए रख देते हैं। ऐसा करने से दूध के फटने का डर रहता है, इसलिए हमेशा हमें उबलते हुए दूध में ही सेवइयाँ डालनी चाहिए। यहाँ सेवई में उबाल आ गया है। अब हम गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और इसे स्लो फ्लेम पे पकने देंगे। यहाँ सेवइयों को दूध के साथ पकते हुए लगभग चार से पाँच मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं हमारी सेवइयाँ कितनी अच्छी तरह से फूल गई हैं और ये पहले से गाढ़ी भी हो गई हैं। अब इस स्टेज पे इसमें ड्राई फ्रूट्स डालकर मिलाएंगे और कुछ ड्राई फ्रूट्स गार्निश के लिए बचा लेंगे। साथ ही जो हमने इलायची ली थी उन्हें भी कूट कर इसमें डाल देंगे, जिससे इलायची का फ्लेवर खीर में बहुत अच्छा आ जाए। अब फाइनली इसमें आधा कप चीनी डालकर तीन से चार मिनट और पका लेंगे, या आप जितना मीठा खाते हैं उसके हिसाब से चीनी ले लें। यहाँ सेवई की खीर को पकते हुए लगभग चार मिनट हो गए हैं और हमारी खीर बनके तैयार है। आप देख सकते हैं ये पहले से कितनी थिक हो गई है और ये इसकी परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। अब गैस का फ्लेम बंद करेंगे और खीर को गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। फ्रेंड्स, जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप इस झटपट सी बनने वाली खीर को ज़रूर बनाकर खाएं। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you for watching my video.